नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल डेली प्रोड़क्ट कंपेरिजन पर दोस्तों आपने ज्वारा और बाजरा के बारे में तो सुना ही होगा इन्हें सुपर फूट कहा जाता है क्योंकि ये एक उत्क्रष्ट और पॉष्टिक अनाज है जो विविन स्वास्ते लाबों से भरपूर होते हैं इनमें अधिक मात्रा में फाइबर, प्रोटीन, वाइटमिन और खनिच सामगरी होती है जो स्वास्ते के लिए काफी फायदे बंद होती है जोर बाजरे में अनेक औशिदिये गोड़ भी होते हैं जो शरीर को मजबूती प्रदान करने में मदद करते हैं और इसे डाइबटीज और हार्ट से रिलेटड प्रॉब्लम्स में भी यूज किया जा सकता है इसका सेवन आर्थिक रूप से सस्ता और सुलब होता है इसलिए इसे एक सुपरफूट माना जाता है तो जैसा कि हम इसके फायदों के बारे में बात करी चुके हैं ये अनाच पॉस्टिक और स्वास्त वर्धक होते हैं और हाल के वर्षों में इनके स्वास्त लाबों के बारे में जागरुकता बढ़ने के कारण इनकी काफी popularity भी बढ़ी है दोस्तों इन दोनों में ही protein, carbohydrates, fiber, vitamins और minerals काफी अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं इन में protein की मात्रा चावल और गेहूं से भी जादा होती है और सबसे इच्छी बात ये है कि ये gluten free होते हैं इसलिए gluten से energy वाले लोगों के लिए भी सुरक्षित होते हैं दोस्तों अगर हम इनके कुछ स्वास्त लाबों की बात करें तो सबसे पहला इनका फायदा ये होता है कि ये पोशक तत्वों से भरपूर होते हैं क्योंकि इन में protein, carbohydrates, fibers, vitamins, minerals की भरपूर मात्रा होती है और इन में protein की मात्रा चावल और गेहूं से भी ज़ादा देखी जाती है second इसका फायदा है कि diabetes के लोग भी इसका use कर सकते हैं गवार और बाजरा blood sugar को control करने में भी help करते हैं और इन में मुझूद fiber blood sugar को बढ़ने से रोपता है next इसका फायदा देखा जाता है heart patients के लिए यानि कि ये blood में cholesterol के level को कम करने में भी help करता है और साथी साथ में इससे heart problems के जोखिम बढ़ने के भी chances कम हो जाते हैं next इसका फायदा है कि ये cancer से भी बचाओ करता है इसमें दोस्तो anti-oxidant पाये जाते हैं जो कि आपका cancer से भी बचाओ करते हैं next इसका फायदा है कि ये पाचन तंत्र के लिए काफी फायदे मन माना जाता है दोस्तो जौर और बाजरे में fiber present होता है इसलिए ये आपके digestive system को regulate करने में भी help करता है और आपके कब्स और अपच जैसी problems को भी दूर करने में मदद करता है ये वजन घटाने में भी सायक होता है क्योंकि इन में calorie की मात्रा काफी कम होती है और fiber काफी अधिक मात्रा में पाया जाता है इसलिए ये वजन घटाने में भी help करते हैं दोस्तों ये हड्डियों के स्वास्त के लिए भी काफी अच्छे माने जाते हैं क्योंकि इन में calcium और magnesium जैसे खनिच पाये जाते हैं जो कि हड्डियों के स्वास्त के लिए काफी महत्वपूर होते हैं और इसमें मौझूद फाइबर हड्डियों के बोन मिनरल को भी बढ़ाने में help करता है दोस्तों कब्जिम से राहत दिलाने में help करते हैं यानि कि जिन लोगों को diarrhea जैसी problem या जिनको indigestion जैसी problem देखने को मिलती है उनके लिए ये काफी अच्छा माना जाता है क्योंकि इनमें fiber बहुत जादा मात्रा में पाया जाता है दोस्तों आईए आप बात कर लेते हैं कि इनका यूज़ आप किस किस तरीके से कर सकते हैं यानि कि आप इसका यूज़ खाने में किस प्रकार से कर सकते हैं तो आप इनसे रोटी, दलिया, खिचडी, पापड, चिप्स, इटली, डोसा, एक्सेक्टर बना के खा सकते हैं इसके अलावे इनका उपियोग सबजियों और दालों में भी किया जा सकता है अगर हम इनके नुकसानों की बात करें तो वैसे इसके कोई गंबीर नुकसान नहीं देखे जाते हैं हाला कि कुछ लोगों में जौर और बाजरे से ऐलर्जी भी हो सकती है इसलिए अगर आपको ज्वार या बाजरे से एलर्जी है तो इसका यूज आपको नहीं करना चाहिए या डॉक्टर से कंसल्टेशन के बाद ही आपको इसका यूज करना चाहिए एट लास्ट हम ये कह सकते हैं कि ज्वार और बाजरे दोनों ही अत्यन्त पॉस्टिक और स्वास्त वर्धक अनाज हैं इनमें प्रोटीन, कार्वोहईडरेट, फाइबर, वाइटमिन और मिनरल्स की भरपूर मात्रा होती है और इसमें कई तरीके के स्वास्त लाब भी देखे जाते हैं तो दोस्तों हमारे आज के वीडियो में बस इतना ही आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हूँ तो इसे लाइक और शियर जरूर करें और अगर आप ऐसी informative वीडियो इन फ्यूचर भी चाते हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें धन्यवाद